श्री शिवाय नमस्तुभ्यम भक्तजनों, मैं हूं Shiv Bhakt Priti और लेके आई हूं आज का नया वीडियो। इससे पहले के वीडियो में आगे बढ़े, कमेंट में लिख दीजिए हर हर महादेव। तो आज का उपाय है महाशिवरात्रि का उपाय। तो महाशिवरात्रि के मैं तीन उपाय लेके आई हूँ जिनसे आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। तो पहला उपाय है पांच दिए वाला उपाय। जी हाँ, पांच दिए वाला उपाय, यानी कि इन पांच दियों में से पहला दिया आपको गोल बत्ती का आपके घर के शिवलिंग के पास जलाना है। जी हाँ, आपके घर के पास जो भी शिवलिंग है ना, उसके पास लगाना है। और आपको पता है कि एक दूसरा दिया जो लंबी बत्ती का होगा वो बेलपत्र के पेड़ के पास लगेगा, जो कि माता पार्वती का स्वरूप माना जाता है। तीसरा दिया आपको शमी वृक्ष के नीचे लगाना है, जो कि होगा आपकी गोलबत्ती का। इसके बाद आपको पीपल पेड़ के नीचे चौथा दिया जलाना है। और पीपल पेड़ के बाद आपको आता है बट वृक्ष का स्थान। बट वृक्ष के नीचे आपको जो दिया लगाना है वो लंबी बत्ती का लगाना है, यानी पीपल और बट वृक्ष के नीचे आपको लंबी बत्ती का दिया जलाना है। इन पांच जगह आप दिया जलाइए, भगवान आपकी मनोकामना जरूर पूरी करेंगे। अब बढ़ते हैं अपने दूसरे उपाय की तरफ। तो ये दूसरा उपाय है उनके लिए जिनके घर में बहुत सारा गृह क्लेश हो रखा है। तो आपको क्या करना है, इस गृह क्लेश से मुक्ति पाने के लिए आपको पीला चंदन ले लेना है। जी हाँ, पीला चंदन मार्केट में कहीं भी मिल जाएगा। और आपको काले तिल लेने हैं। अब इन काले तिलों की संख्या आपके घर में जो भी जो क्लेश कर रहा हो, मान लीजिए उसकी उम्र तीस है, पैंतीस है, तो आपको तीस या, या पैंतीस जितनी ही उसकी उम्र है उतने ही काले तिल लेने हैं। इसके बाद लेकर के आपको कहाँ चला जाना है, शिवालय में। शिवालय में जा कर के सबसे पहले आपको पीला चंदन महादेव के ऊपर लगा देना है और उसके ऊपर वो काली तिलियाँ चढ़ा देनी है। इससे आपके घर के जितने भी कलेश हैं वो दूर हो जाएंगे। और तीसरे उपाय की तरफ चलते हैं। तो तीसरा उपाय है लक्ष्मी प्राप्ति का उपाय। इसे शिवरात्रि के दिन रात्रि के नौ बजे करना है। तो इस उपाय में हमें क्या करना है, हमें एक धतूरा ले लेना है। जी हाँ, धतूरा ले लेना है और चले जाना है रात्रि में शिव मंदिर। जिस ध, इस धतूरे को हल्दी में पूरी तरीके से भिगो देना, यानी कि रंग देना। अब तो आप कहोगे कि हल्दी तो चढ़ती नहीं है, पर शिवरात्रि के कुछ खास उपायों में आप हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं। हल्दी को पूरी तरीके से जब भिगो लें तो इसको शिव के ऊपर यानी शिवलिंग के ऊपर चढ़ा दें और अपनी मनोकामना कह दें। और इसके बाद इसे उठा के ला के अपने तिजोरी में रख लें। इससे आपके घर में बरकत होने लगी होगी और लक्ष्मी प्राप्ति का संकेत मिलेगा। और आपको हमारी वीडियो कैसे लगती है, तीनों उपाय अचूक उपाय हैं जो कि पंडित प्रदीप जी मिश्रा द्वारा कथा में बताए गए हैं। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगता है तो please like, comment, share and subscribe my channel. मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
बहुत कष्ट हो रहा
कमेंट में ओम नमः शिवाय या हर हर महादेव लिखना न भूलें।
हो।
हर हर महादेव।